Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं करंट अफेयर। ये करंट अफेयर आपके सभी एग्जाम्स के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, तब चाहे आप किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हों, जितने भी एकेडमिक exam होते हैं, तब चाहे वो डी ट्रिपल एस बी वाले हों या फिर यूपी टेट हो या फिर नेट का exam हो, ठीक है, जितने भी exam होते हैं उन सभी एग्जाम्स के लिए हमारी जो video है ये सुपर इंपॉर्टेंट है। तो video को एंड तक देखें, video पसंद आती हो तो लाइक करें और चैनल को subscribe नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। अगर आप तैयारी कर रहे हैं ugc NET की तो आप ugc net paper 1 की सभी वीडियोस को देख सकते हैं। हमारी जो प्लेलिस्ट है ugc net paper 1 के नाम से, जिसकी लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, वहाँ पर जाकर आप पेपर 1 के सभी टॉपिक्स की वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है, तो कई लोग कमेंट कर रहे थे कि और टॉपिक पर video बनाई जाए, तो मैं बता दूं वीडियोस जो हैं वो ऑलरेडी हर टॉपिक पे बन रखी है। ठीक है, और साथ ही साथ जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हो सकते थे, तब चाहे वो मैथ के हों, रीजनिंग के हों, डीआई के हों, वो सारी की सारी वीडियोस जो है मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है, आपको सिर्फ उनको देखना है। ठीक है, कल एक बच्चे ने कमेंट किया था तो जो है इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का video. उत्तर प्रदेश के रामपुर शहर में हुनर हाट सम्मेलन का आयोजन कब से कब तक किया गया? ठीक है, तो यहाँ पर देखिए तीन चार बातें आपको याद रखनी है। पहला ये कि हुनर हाट जो है, हुनर हाट सम्मेलन कहाँ हुआ, तो उत्तर प्रदेश। ठीक है, राज्य याद रखना है उत्तर प्रदेश में हुआ, और उत्तर प्रदेश में कहाँ हुआ तो रामपुर शहर में हुआ है। ठीक है, और क्वेश्चन हमसे पूछ रहे हैं कि कब से कब तक हुआ, तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ये सोलह हुआ, शुरू हुआ है सोलह अक्टूबर से और ये पच्चीस अक्टूबर तक चलेगा। ठीक है, सोलह अक्टूबर से पच्चीस अक्टूबर तक। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। तस्वीरों में आप देख सकते हैं ये हुनर हाट की तस्वीर है और ये हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी के तीन सौ मैचों में कप्तानी करने वाले, ठीक है, कप्तानी करने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो तस्वीरों में आप जैसा कि देख सकते हैं महेंद्र सिंह धोनी इसका सही आंसर है। ठीक है, महेंद्र महेंद्र सिंह धोनी, ठीक है, मिस टाइप है यहाँ पर, ये धोनी इधर आएगा। ठीक है, तो महेंद्र सिंह धोनी जो है ये बन गए हैं पहले खिलाड़ी जिन्होंने जो है टी ट्वेंटी के तीन सौ मैचों में जो है कप्तानी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स द्वारा प्रकाशित विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता रैंकिंग कंपनियों की सूची में शीर्ष स्थान पर कौन सी कंपनी रही है? ठीक है, कौन सी कंपनी रही है?
तो इसका सही आंसर आपको दिख गया होगा चित्र में, आंसर है सैमसंग। ठीक है, सैमसंग जो है वो सबसे टॉप कंपनी रही है। चलिए आज के लिए आपका क्वेश्चन ये है कि आप मुझे बताएंगे कि कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे कि आ, ये सैमसंग कंपनी जो है वो किस देश की है। ठीक है, आपको मुझे बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ सत्तरवां पूर्व युद्ध अभ्यास 2021 आयोजित किया है? ठीक है, पूर्व युद्ध अभ्यास 2021 आयोजित किया है, तो ये किया है भारत ने अमेरिका के साथ। ठीक है, अमेरिका के साथ, तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल 2021 का खिताब किस टीम ने जीता? ठीक है, 2021 का खिताब जीता है किसने? तो चेन्नई सुपर किंग ने। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है, चेन्नई सुपर किंग। तस्वीरों में आप देख सकते हैं, और चेन्नई सुपर किंग के जो कप्तान रहे थे वो रहे थे महेंद्र सिंह धोनी। ठीक है, महेंद्र सिंह धोनी। ठीक है, तो ये सुपर इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके सभी एग्जाम्स के लिए, तो आपको इसको जो है याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द नेट गेमर्स कर्स नामक जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? ठीक है, इसके लेखक कौन है? तो तस्वीरें में आप देख सकते हैं, ये हैं अमिताभ घोष। ठीक है, अमिताभ घोष। तो यहाँ पर देखिए ये मिस्टेक है, ये होगा अमिताभ घोष। ठीक है, इसका सही आंसर है option number A. Option number A इसका करेक्ट आंसर है, अमिताभ घोष। ये जाने माने लेखक हैं, कई प्रकार, कई तरह की पुस्तकें जो हैं ये ऑलरेडी लिख चुके हैं। तो अमिताभ घोष हैं ये, इन्होंने लिखी है द नेट गेमर्स कर्स नामक पुस्तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम फसल बीमा योजना के सीईओ पद पर किसको नियुक्त किया गया है? ठीक है, फसल बीमा योजना के सीईओ, ठीक है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पद पर किसको नियुक्त किया गया है? तो सही जो आंसर है इसका वो है Ritesh Chauhan. Option number A, Ritesh Chauhan को जो है इस पद पर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये सुपर इंपॉर्टेंट है खासतौर से सभी एकेडमिक एग्जाम्स के लिए। ठीक है, वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर करें। ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि जितने भी वीडियोस हम आपको डालें उसकी नोटिफिकेशन जो है आपको मिलती रहे। ठीक है, तो कई लोगों ने कहा कि जो करंट अफेयर है ये इसमें पिक्चर्स को डाला जाए, तो इसीलिए जो है अब से आपको जो वीडियो मिलेगी करंट अफेयर की उसमें सभी में जो है पिक्चर्स आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है, और पीडीएफ के लिए, पीडीएफ मैंने आपको बता दिया है कि पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें। ठीक है, लगभग तेरह सौ लोग वहाँ पे हमसे जुड़ चुके हैं। जैसे ही अधिक लोग हमसे जुड़ जाते हैं, लगभग दो हज़ार तक, तभी से जो है आपको सारे नोट्स पीडीएफ वगैरह ऑलरेडी हम उस पर दे चुके हैं और देना भी शुरू कर देंगे, ठीक है। तो उसको ज्वाइन कर लें। हमारे चैनल का नाम है study with us PDF, study with us PDF, space नहीं देना है, बिल्कुल ऐसे लिखना है। सर्च करेंगे तो हमारे चैनल का लोगो आ जाएगा, बस उसी चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। तो विश्व छात्र दिवस 2021 का मुख्य विषय क्या रहा? पहली बात तो आपको ये याद रखनी है कि विश्व छात्र दिवस जो है ये मनाया कब जाता है, तो ये मनाया जाता है 15 अक्टूबर को, ठीक है। 15 अक्टूबर को याद रखें, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो और इस बार की जो थीम थी इसकी वो थी लोगो ग्रह समृद्धि और शांति के लिए सीखना। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है, लोगो ग्रह समृद्धि और शांति के लिए सीखना, ठीक है। वर्ल्ड स्टूडेंट डे कब मनाया जाता है? तो 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो ये है कि उत्तर प्रदेश के किस शहर में सार्वजनिक परिवहन में रोपवे सेवा शुरू की गई है? ठीक है, रोपवे सेवा शुरू की गई है, तो ये शुरू की गई है वाराणसी में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है, वाराणसी में शुरू की गई है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने कितने नए रक्षा सार्वजनिक उपक्रमों को राष्ट्र को समर्पित किया है? ठीक है, राष्ट्र को समर्पित किया है, तो ये किए हैं 7 सार्वजनिक उपक्रमों को, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है, 7। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, बच्चों को, ठीक है, बच्चों को कोविड नाइन्टीन टीका देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? कौन सा बन गया है? आई होप कि इसका आंसर आपने गेस कर लिया होगा, ठीक है। अभी तक जो है ये कोविड नाइन्टीन का टीका जो था वो 18 से अधिक उम्र वाले लोगों को दिया जाता था, ठीक है। अब जो है ये बच्चों को भी दिया जाने लगा है। तो भारत के किस राज्य ने ये पहल की है ये आपको बताना है, ठीक है। तो कोविड नाइन्टीन का टीका जो भारत में लग रहा है उसमें दो वैक्सीन मेनली यूज़ की जा रही है, एक है कोविशील्ड, ठीक है, और दूसरी है कोवैक्सीन, ठीक है। यही दो टीके जो हैं लग रहे हैं, और भी कई ऐसे टीके हैं जो लगाए जा रहे हैं, ठीक है, कई लोग अपनी इच्छा से लगवा रहे हैं, लेकिन ये दो भारत सरकार ने जो है ये मुक्त कर रखे हैं। आप किसी भी सरकारी अस्पताल में जाकर ये टीका लगवा सकते हैं। तो मैं बता दूं, बच्चों को कोविड नाइन्टीन का टीका देने वाला भारत का राज्य बना है पहला, वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु में जो है अब बच्चों को भी जो है टीका लगाया जाएगा, ठीक है। बच्चों को टीका लगाने वाला कोविड नाइन्टीन का तमिलनाडु जो है पहला राज्य बन गया है। तमिलनाडु की एक और ख़ास बात आपको मैं बता दूं, तमिलनाडु जो है भारत का पहला ऐसा राज्य बन चुका है जहां पर सबसे ज़्यादा पर्यटक आते हैं। ठीक है, ट्रैवलर जिसे हम कह सकते हैं, टूरिस्ट जिसे हम कह सकते हैं। ठीक है, टूरिस्ट सबसे ज़्यादा कहाँ आते हैं तो याद रखें तमिलनाडु में आते हैं। अभी हाल ही में जो सूची जारी की गई है पर्यटन मंत्रालय द्वारा, उसके तहत मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, पहले नंबर पर तमिलनाडु पे आते हैं और दूसरे नंबर पे जो आते हैं वो आते हैं उत्तर प्रदेश में। ठीक है, उत्तर प्रदेश को ज़्यादा पसंद करते हैं। तीसरे नंबर पर आते हैं कर्नाटक में। ठीक है, तो इतना पॉइंट आपको इसमें बारे में याद रखना है। तो तमिलनाडु जो है इस तरीके से पर्यटन के मामले में सर्वोच्च स्थान पर रहा। और अगर आपसे पूछ ले कि किस देश के लोग हमारे देश में आते हैं तो सबसे ज़्यादा आते हैं बांग्लादेश के लोग। ठीक है, बांग्लादेश के लोग, और दूसरे नंबर पर आते हैं अमेरिका के लोग। ठीक है, सबसे ज़्यादा आते हैं बांग्लादेश के लोग हमारे भारत में घूमने के लिए, और फिर आते हैं अमेरिका के लोग। ठीक है, तो ये पॉइंट्स भी आपको याद रखने हैं। ओके, तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना, ताकि ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तैयारी कर रहे हैं आप अगर ugc net paper 1 के लिए तो आप हमारी पहले की वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दी है, हर एक टॉपिक पर आपको वीडियोस वहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है, ऑलरेडी मैंने बहुत सी videos ugc net paper 1 पे बना दी है। ठीक है, और प्रीवियस ईयर के जितने क्वेश्चंस आए थे वो सारे के सारे करवा दिए गए हैं, तो आप उसे ज़रूर देखें। सो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.